Hello दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके के महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए मैं लेकर आया हूं, जो लगभग अभी लेटेस्ट एग्जाम होने वाले हैं, जैसे SSC gd लगा हुआ है, mp police है, प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा है और बहुत सारे एग्जाम हैं, उनसे ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं, इनको अच्छे से नोट कर लें, ये आपके करंट अफेयर्स में भी काम आएंगे, स्टैटिक जीके भी इसमें कवर हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है शौकत मिर्जियोयेव, ये दूसरी बार उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति चुने गए हैं और उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? ताशकंद। फिर इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, इजराइल के पीएम हैं नेफ्टाली बेनेट और यहीं का राष्ट्रपति हैं इशोक हरजोंग। फिर नेक्स्ट है ईरान के नए राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी बने हैं। जापान के नए पीएम फुमियो किशिदो बने हैं। फिर नेक्स्ट है लेबनान, इसके पीएम बने हैं नजीब मिकाती और लेबनान की राजधानी है बेरूत। फिर नेक्स्ट है इथियोपिया, यहाँ के पीएम हैं अबी अहमद अली, ये 2019 में इनको नोबेल शांति भी मिला और इथियोपिया की राजधानी है अदिस अबाबा। फिर इंडोनेशिया के राष्ट्रपति बने हैं जोको विडोडो। मालदीव के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। ऑस्ट्रेलिया के पीएम हैं स्कॉट मॉरिसन। नेक्स्ट है ब्राजील, यहाँ के राष्ट्रपति हैं जायर बोल्सनारो। न्यूजीलैंड के पीएम हैं इस जैसिंडा अर्डर्न। तुर्की के राष्ट्रपति हैं रजब तैयब एर्दोगन। फिर जर्मनी के चांसलर बने एंजेला मार्केल। फिर नेक्स्ट है मलेशिया के पीएम महाथिर बिन मोहम्मद। सऊदी अरब के हैं मोहम्मद बिन सलमान। फिर संयुक्त अरब अमीरात, यहाँ के हैं मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम। अफगानिस्तान के पीएम हैं मुल्ला मोहम्मद हसन अम्बुद। फिर नेक्स्ट है भारतीय तटरक्षक पोत सार्थक को राष्ट्र को समर्पित किया गया, यानी जो भारतीय तटरक्षक पोत है उसका नाम सार्थक है, उसे भारत राष्ट्र को समर्पित कर दिया गया है। निर्माण किया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। इसको आप जरूर याद रखेंगे कि निर्माण किसने किया है, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड। विग्रह, सजग, सार्थक ये अपतटीय गश्ती के लिए निगरानी पोत हैं। फिर इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, आईएनएस ध्रुव ये उपग्रह और बैलिस्टिक मिसाइल है, ट्रैकिंग ट्रैकिंग जहाज है। हिंदुस्तान 228 ये एक नागरिक विमान है। आईएनएस विक्रांत ये एक विमान वाहक पोत है। फिर आईएनएस राजदूत ये विध्वंसक जहाज है। विशाखापट्टनम से डी कमीशन किया गया। INS Viraat grand old lady. फिर नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा पेगासस मामले की जांच हेतु एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया गया है। फिर है जस्टिस आर वी रविंद्रन समिति, इसमें पेगासस मामले की जांच में इसमें तीन सदस्य शामिल हैं। फिर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में देखते हैं, पेगासस ये दुर्भाव दुर्भावना से तैयार किया गया सॉफ्टवेयर मॉलवेयर है। नरसिम्हन समिति बैंकिंग सुधार के लिए है। पावर सेक्टर में साइबर सिक्योरिटी पहला राज्य बना जबलपुर मध्य प्रदेश। कस्तूरी रंगन समिति ये एनईपी से संबंधित है। पश्चिम मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय जबलपुर है जो 100 परसेंट विद्युतीकृत हो चुका है। सूर्य प्रकाश समिति लोकसभा और राज्यसभा टीवी का विलय किए संसद टीवी में। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, अफ्रीकी संघ के द्वारा सूडान के सभी गतिविधियों को निलंबित किया गया। सूडान के तख्ता पलट को असंवैधानिक करार दिया है। फिर इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, सूडान की राजधानी खार्तूम नील नदी के किनारे बसा है। अफ्रीकी संघ का मुख्यालय अदिस अबाबा इथियोपिया में है। इसके सदस्य देश बने हैं पचपन ठो। अफ्रीका महाद्वीप से कर्क, मकर और भूमध्य ये तीनों रेखाएं रेखाएं गुजरती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट है ये। माने आपसे पूछ लिया जाएगा कि ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसमें कर्क, मकर और भूमध्य तीनों रेखाएं गुजरती हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीका। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, भूमध्य रेखा विक्टोरिया झील से गुजरती है। व्हाइट नील और ब्लू नील खार्तूम में मिलती है। यूएनओ का नवीनतम देश दक्षिण सूडान, राजधानी जुबा। फिर आसवान बांध ये नील नदी मिस्र में है। फिर नेक्स्ट है ग्रैंड रेनेसां डैम विवाद, ये नील नदी मिस्र और इथियोपिया मिस्र इसका विरोध कर रहा है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, अक्टूबर 2021 में 18वें आसियान भारत शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका राइट आंसर होगा ब्रुनेई बंदर सेरी बागवान। फिर आसियान की स्थापना होती है 1967 में। इसका हेडक्वार्टर है जकार्ता इंडोनेशिया में। इसके सदस्य देश बने हैं दस ठो। और 2020 में ये <clears throat> इंडोनेशिया में आयोजित हुई थी।
भारत इसका सदस्य देश नहीं है। भारत आसियान संबंध उन्नीस सौ बानवे से शुरू हुआ। भारत की लुक ईस्ट पॉलिसी 1991 से आई। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट में हम सबकी बैठक देख लेते हैं। जी ट्वेंटी की बैठक हो रही है 2021 की इटली में, 2022 की इंडोनेशिया में और 2023 की अपने भारत में। फिर जी सेवन की देखते हैं। 2021 की कार्नवाल ब्रिटेन से, इसकी थीम है बिल्ड बैक बेटर। थीम जरूर नोट करके रखेंगे अच्छे से। फिर ब्रिक्स सम्मेलन है तेरहवां संस्करण 2021 की अध्यक्षता की थी भारत ने। थीम है ब्रिक्स एट द रेट फिफ्टीन। फिर है कोप ट्वेंटी सिक्स, इसका मतलब बैठक हुई ग्लासगो स्कॉटलैंड में। फिर नेक्स्ट पॉइंट है सोशल मीडिया कंपनी फेसबुक ने अपना नाम बदलकर मेटा किया। फेसबुक के सीईओ हैं मार्क जुकरबर्ग। कम्युनिकेशन के क्षेत्र में अलग पहचान देने के लिए फेसबुक मेटावर्स बनाने पर फोकस कर रही हैं, जिसके जरिए एक अलग ही दुनिया वर्चुअल वर्ल्ड बनाई जाएगी। फिर है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में कांडला पोर्ट, ये Deendayal Upadhyay, Kolkata port trust Shyama Prasad Mukherjee, Wheeler द्वीप doctor APJ Abdul Kalam, Faizabad junction Ayodhya cantt, Jim Corbett national park, Ramganga national park. फिर नेक्स्ट पॉइंट है आपके दरवाजे पर शिक्षा अभियान, ये तमिलनाडु के द्वारा चलाई गई। ट्वेल्थ पास स्वयंसेवक फर्स्ट से लेके फिफ्थ क्लास के बच्चों को एक घंटा पढ़ाया जाएगा वन रेशियो ट्वेंटी के अनुपात में, जिससे सभी बच्चों को शिक्षा दी जा सके। फिर इम्पोर्टेंट फैक्ट है तमिलनाडु के सीएम बने हैं एम के स्टालिन। बृहदेश्वर मंदिर यह है तंजावुर तमिलनाडु में, निर्माण इसका चोल वंश ने करवाया था। यहीं पे ग्रेट पोला मंदिर भी है। फिर पहला डुगोंग संरक्षण केंद्र ये तमिलनाडु में है। तमिलनाडु तट कोरोमंडल तट है। बारिश लौटते हुए उत्तर पूर्वी मानसून में होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है एट्टी सिक्सवां यानी छियासीवां संविधान संशोधन 2000, ये एक्ट दो इक्कीस ए शिक्षा के अधिकार के अधिकार के तहत हुआ। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2005 में आया। फिर है N A B F I D national bank for finance infra infrastructure and development का नया अध्यक्ष बनाया गया है के वी कामत को। विकास परियोजनाओं या प्रोजेक्ट को फंड उपलब्ध कराना इसका मुख्य काम है। फिर इम्पोर्टेंट फैक्ट है मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा सुशील चंद्रा बने हैं। मुख्य सूचना आयुक्त यशवर्धन सिन्हा बने हैं। C A G Girish Chandra Murmu, C G A Deepak Das, I S A head Ajay Mathur, फिर सी बी सी बने हैं सुरेश एन पटेल।
फिर नेक्स्ट पॉइंट है, सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम के तहत न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन यानी कि पीसीवी के राष्ट्रव्यापी अभियान का शुभारंभ किया गया केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा। और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं इस समय मनसुख मंडाविया। ए यह एक न्यूमोनिया की वैक्सीन है, न्यूमोसिल। न्यूमोनिया रोग में फेफड़ा प्रभावित होता है। न्यूमोनिया एक जीवाणु या बैक्टीरिया जनित रोग है। फिर इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष बने हैं मनसुख मंडाविया, ये वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री भी हैं। मॉक्सक्यूरिक्स वैक्सीन ये मलेरिया की पहली वैक्सीन बनी है। भारत की पहली gender neutral human papillomavirus HPV vaccine ये गार्डासिल नाइन है, एमसीडी इंडिया ने लॉन्च किया इसको। पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना ये वाराणसी यूपी से चलाई गई सिक्स ईयर में। हंड्रेड परसेंट टीकाकरण वाला पहला जिला बना है कन्नौर हिमाचल प्रदेश का। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास का कार्यकाल तीन वर्ष तक बढ़ाया गया, 2024 तक अब ये बने रहेंगे। ओवरड्राफ्ट पुस्तक ये उर्जित पटेल की है। I do what I do Raghuram Rajan की पुस्तक है। मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष गवर्नर। मनी ऐप लॉन्च किया गया आरबीआई के द्वारा नेत्रहीन लोगों को नोट की पहचान के लिए। फैजाबाद जंक्शन का नया नाम बन गया है अयोध्या कैंट। तो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आप तैयारी कर रहे हैं या सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दें, ये सबके पास ही पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।